अभी हाल ही में आपने देखा कि G-20 की सत्रहवीं वार्षिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी इंडोनेशिया की अध्यक्षता में बाली में हुई है। और ये इंडोनेशिया देख लीजिए आप लोग, देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इस पर आप देख रहे हैं कि एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है। यहाँ से आप लोग जाएंगे तो आपको इंडियन इंडोनेशिया देखने को मिल जाएगा। और आप सभी जानते हैं कि जकार्ता इसकी राजधानी है और यहाँ आप लोगों को बाली देखने को मिल जाएगा। देखिए ये है बाली, तो यही ये बैठक हुई है, ये सम्मेलन हुआ है। और आप लोगों को बता दूं, इस तरह का कोई भी शिखर सम्मेलन होता है किसी भी संगठन का, तो उस संगठन के बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी अपने पास रखना चाहिए। उसकी स्थापना कई कब हुई और आप देखिए उसमें भारत शामिल है या नहीं है। अगर भारत शामिल है तो और अच्छे से उसके बारे में जानकारी याद रखिएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वो चाहे सेंट्रल लेवल का हो या स्टेट लेवल का हो। और आप लोग अपने परीक्षा के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, हर साल दो चार संगठन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसमें तो आप देखते हैं कि G-20 में भारत देश शामिल भी है। तो अब भारत ने G-20 की अध्यक्षता का प्रभार भी संभाल लिया है और जो 18वां शिखर सम्मेलन होना है 2023 में, ये कहाँ आयोजित होना है? ये भारत में आयोजित होगा। तो 17वां शिखर सम्मेलन आपका कहाँ हुआ है? इंडोनेशिया के बाली में। और 18वां जो शिखर सम्मेलन होगा ये भारत में होगा। कहाँ होगा? भारत में होगा। इस शिखर के सम्मेलन के परिणाम अगर आप देखें तो रूसी आक्रामकता की निंदा की गई है। आप सभी जानते हैं कि रूस और यूक्रेन के बीच, ये यूक्रेन है, ये रूस है, लंबे समय से दोनों के बीच युद्ध चल रहा है और इस युद्ध का प्रभाव पूरी दुनिया पर देखा जा रहा है। और देखिए हमारा प्यारा भारत है, यहाँ भारत पर भी प्रभाव पड़ रहा है, तो इसकी निंदा की गई है। सदस्य देशों ने यूक्रेन की रो, यूक्रेन में रूस की आक्रामकता के कड़े शब्दों में निंदा करते हुए एक घोषणा को अपनाया है और इसे बिना शर्त वापस लेने की मांग की है। और उन्होंने यह भी स्वीकार किया है कि अधिकांश सदस्यों ने यूक्रेन में युद्ध की निंदा की है। स्थिति और प्रतिबंधों को लेकर विभिन्न विचार और अलग-अलग आकलन थे। और आपको बता दूं, सबसे ज्यादा इस युद्ध से यूक्रेन को और यूक्रेन के निवासियों को नुकसान उठाना पड़ रहा है, बर्बाद होना पड़ रहा है।
फिर आप देखेंगे वैश्विक अर्थव्यवस्था पर फोकस करने की बात की गई है। G-20 अर्थव्यवस्था ने अर्थव्यवस्थाओं ने अपने घोषणा में ब्याज दर में वृद्धि को सावधानीपूर्वक गति देने पर सहमति व्यक्त की है और मुद्रा के मामले में बढ़ी हुई अस्थिरता को लेकर चेतावनी भी दी है और जिसमें कोविड नाइन्टीन महामारी को ठीक करने पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। और खाद्य सुरक्षा पर भी चर्चा हुई है। इसमें क्या चर्चा हुई है? नेताओं ने खाद्य सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए समन्वित कार्रवाई करने का वादा भी किया है और ब्लैक सी ग्रैंड पहल की सराहना भी की हुई है। जलवायु परिवर्तन पर भी चर्चा हुई है। G-20 नेताओं ने वैश्विक तापमान वृद्धि को 5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के प्रयासों को आगे बढ़ाने पर सहमति व्यक्त की है और यह पुष्टि करते हुए कि वे जलवायु परिवर्तन पर 2015 पेरिस समझौते के तापमान लक्ष्य के साथ खड़े हुए हैं। और जलवायु परिवर्तन का प्रभाव भी पूरी दुनिया पर देखा जा रहा है। अगर आप सोचें कि जो बर्फ जमी हुई है वो पिघली तो कई देश आप देखें डूब भी जाएंगे, जो महाद्वीप है आप देख रहे हैं कि महासागरों में दिखाई देते हैं। डिजिटल परिवर्तन की भी बात हुई है। नेताओं ने सतत विकास लक्ष्यों तक पहुंचने में डिजिटल परिवर्तन के महत्व को पहचाना है और उन्होंने विशेष रूप से महिलाओं, लड़कियों और कमजोर स्थितियों में रह रहे लोगों के लिए डिजिटल परिवर्तन के सकारात्मक प्रभावों का दोहन करने हेतु डिजिटल कौशल और डिजिटल साक्षरता को और अधिक विकसित करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहित किया है। स्वास्थ्य पर भी बात हुई है और आपने देखा है कोरोना महामारी ने कितने लोगों की जान ले ली है। नेताओं ने स्वस्थ और स्थायी रिकवरी को बढ़ावा देने के लिए अपनी निरंतर प्रतिबद्धता व्यक्त की है, जो सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज को प्राप्त करने और उसे बनाए रखने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। और उन्होंने विश्व Bank द्वारा आयोजित महामारी की रोकथाम, तैयारी और प्रतिक्रिया महामारी कोष के लिए एक नए वित्तीय मध्य मध्यस्थ कोष की स्थापना का स्वागत किया है। यहाँ विश्व Bank की बात हुई है, वर्ल्ड Bank के बारे में आपको बता देता हूँ और वर्ल्ड Bank से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अगर हम लोग विश्व Bank की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इसकी स्थापना दिसंबर 1944 में हुई थी। वॉशिंगटन डीसी में यूका यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। और इसका उद्देश्य यही है कि आप देखिए जो निम्न और मध्यम आय वाले देशों की सरकारों को पूंजी परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से ऋण और अनुदान दिया जाता है विश्व Bank के द्वारा। नेताओं ने डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की अग्रणी और समन्वय भूमिका और तथा अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से समर्थन के साथ वैश्विक स्वास्थ्य शासन को मजबूत करने की अपनी प्रतिबद्धता की पुष्टि भी की है। यहाँ डब्ल्यू एच ओ की बात हो रही है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। इस संगठन के बारे में भी याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो 7 अप्रैल 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। 7 अप्रैल को आप देखते हैं कि विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है।
और अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए जिम्मेदार संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है, स्वास्थ्य की देखभाल करती है। वहीं अगर आप देखें कि G-20 के सदस्य देशों के समक्ष चुनौतियां क्या-क्या हैं, तो आप देखेंगे यूक्रेन पर रूस के आक्रमण का प्रभाव। रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण ने न केवल बड़े पैमाने पर भू राजनीतिक अनिश्चितता पैदा की है, बल्कि वैश्विक महास्फीति मुद्रास्फीति को भी बढ़ावा दिया है। और पश्चिमी पश्चिम द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों ने स्थिति को और भी खराब कर दिया है और कई देशों में ऐतिहासिक मुद्रास्फीति के उच्च स्तर ने इन देशों में क्रय शक्ति को कम कर दिया है और इस प्रकार आर्थिक विकास को धीमा कर दिया है। मुद्रास्फीति कहने का मतलब है कि आप देखिए जो मुद्रा है ना, उसकी क्रय शक्ति में गिरावट होना। जो चीज़ आप लोग, जो सामान आप लोग पहले पचास रुपए में खरीद लिए रहे थे, उसके लिए अब आपको सौ रुपये देने पड़ रहे हैं और आप देखिए क्वांटिटी उनकी उतनी ही है। ठीक है, बढ़ती मुद्रास्फीति का प्रभाव अगर आप देखें तो उच्च मुद्रास्फीति के जवाब में देशों के केंद्रीय बैंकों ने ब्याज दर में वृद्धि की है, जिसके कारण आर्थिक गतिविधियों में कमी आई है। और यूएस और यूके जैसे कुछ प्रमुख अर्थव्यवस्थाएँ मंदी का सामना करने के लिए तैयार हैं। अन्य जैसे अन्य जैसे कि यूरो क्षेत्र की देशों की गति धीमी होकर लगभग ठप होने की संभावना है। प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं की मंदी, वैश्विक विकास के प्रमुख इंजनों में से एक चीन में तीव्र मंदी देखी जा रही है, क्योंकि यह एक रियल एस्टेट संकट से संकट से जूझ रहा है। और हमारा देश भी आप देख रहे हैं कि आर्थिक स्थिति खराब बनी हुई है। बढ़ते भू राजनीतिक मतभेद, तो किसी की अर्थव्यवस्था भू राजनीतिक बदलाव से जूझ रही है, जैसे कि अमेरिका और चीन के बीच तनाव बना हुआ है, जिन्हें दुनिया की दो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ माना जाता है। या फिर ब्रेग्जिट निर्णय के मद्देनजर ब्रिटेन और यूरोपीय क्षेत्र के व्यापार में भी गिरावट आई है और ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था भारत से भी पीछे पिछड़ गई है। और G-20 की अगर बात करें हम लोग, तो आप देखेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी। G-20 की इसकी स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1999 में और वित्तीय संकट की पृष्ठभूमि में किया गया था, जिसमें विशेष रूप से पूर्व ए, पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया को प्रभावित किया है। और इसका उद्देश्य उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करना है। और साथ ही G-20 देशों में दुनिया की 60% आबादी, वैश्विक जीडीपी का 80% और वैश्विक व्यापार का 75% शामिल है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एशिया हो जनसंख्या में सबसे बड़ा देखने को मिलेगा, फिर आप देखिए चाइना शामिल हो जाता है, अमेरिका शामिल हो जाता है, भारत शामिल हो जाता है, तो जीडीपी का भी योगदान बढ़ जाता है, व्यापार का भी योगदान इसमें बढ़ जाता है।
G-20 की अगर हम लोग बात करें तो इसमें 20 आपको सदस्य देखने को मिलेंगे और एक आपका यूरोपीय यूनियन यानी कि यूरोपीय संघ भी शामिल है। और इसमें अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, यूरोपीय union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया गणराज्य, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। इसका उद्देश्य फिर से आपको बता देता हूं कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना इसका उद्देश्य है, इसकी स्थापना का। और आगे क्या हो सकता है, तो G-20 देशों का देशों का पहला काम बढ़ती महंगाई पर नियंत्रण करना है। और उसके बाद आप देखेंगे साथ ही सरकारों को कर्ज के स्तर को अनिवार्य रूप से बनाए बढ़ाए बिना कमजोर लोगों की मदद करने के तरीके खोजने होंगे। और इससे संबंधित एक प्रमुख चिंता यह सुनिश्चित करना है कि बाहरी जोखिमों की सावधानीपूर्वक निगरानी की जाए। एक मजबूत, टिकाऊ, संतुलित और समावेशी रिकवरी के लिए G-20 द्वारा संयुक्त कार्रवाई की आवश्यकता है और बदले में इस तरह की संयुक्त कार्रवाई के लिए यूक्रेन में शांति स्थापित करने के साथ साथ आने वाले समय में उसके विखंडन को रोकने में मदद की भी आवश्यकता है। व्यापार को लेकर G-20 नेताओं को अधिक खुले, स्थिर और पारदर्शी नियम आधारित व्यापार पर जोर देने की आवश्यकता है, जो वस्तु की वैश्विक कमी को दूर करने में मदद करेगा और वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं के लचीलेपन को मजबूत करने से भविष्य के झटकों से बचने में मदद मिलेगी। तो यही कहानी है आपकी G-20 की, जो सम्मेलन हुआ है। अगले साल आप देखिए भारत में इसका सम्मेलन होगा, तो हम लोग उसे भी देखते रहेंगे। और आप लोग इस तरह के संगठनों के बारे में पढ़ते रहा करिएगा, क्योंकि फिर से बोल रहा हूँ कि आपकी परीक्षाओं में दो चार क्वेश्चंस आते हैं और यकीन ना हो तो आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए अपने। UPSC की बात कर लीजिए, चाहे आप लोग UPPCS देते रहते हैं, MPPSC, Bihar PCS, Rajasthan, Chhattisgarh PCS, इन सब में पूछे जाते हैं। और SSC, Bank, Railway, इस तरह की शिक्षक भर्तियां होती हैं, इनमें भी क्वेश्चंस आते हैं, तो देख लीजिए। चलिए, और कोई टॉपिक हो, कोई सवाल हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।